दिनकर पटना के रहने वाले हैं। उनकी पत्नी की उम्र सत्तावन साल है। अब पिछले कई समय से उनके जोड़ों और हड्डियों में दर्द था। वो थोड़ी देर खड़े होकर कुछ काम कर लेती तो उनके शरीर में फिर दर्द होने लगता, ज्यादा देर चलती तो फिर शरीर में दर्द होता, थकावट रहती। जब दिनकर ने अपनी पत्नी को डॉक्टर को दिखाया तो उनका एक एक्सरे हुआ। पता चला कि उनकी हड्डियों की डेंसिटी कम हो गई है, उनकी हड्डियां खोखली होना शुरू हो गई थी। दिनकर की पत्नी को ऑस्टियोपीनिया की शिकायत है। यह ऑस्टियोपोरोसिस से ठीक पहले की स्टेज है। अच्छी बात यह है कि दिनकर समय रहते डॉक्टर के पास चले गए और उनकी पत्नी का इलाज शुरू हो गया। अब वो काफी बेहतर हैं। अगर उन्होंने देर की होती तो ऑस्टियोपीनिया को ऑस्टियोपोरोसिस बनने में देर नहीं लगती। ऑस्टियोपोरोसिस में हड्डियां इतनी ज्यादा कमजोर हो जाती हैं कि हल्की सी ठेस से भी टूट सकती हैं और यह दिक्कत औरतों में बहुत ज्यादा आम है, खासतौर पर चालीस साल के बाद। इसलिए दिनकर चाहते हैं कि हम अपने शो पर ऑस्टियोपीनिया के बारे में बात करें। ये क्या होता है, क्यों होता है, इसकी पहचान कैसे करें, इसका इलाज क्या है, डॉक्टर से जानकारी लेकर लोगों को बताएं ताकि लोग भी समय रहते इसे पकड़ सकें। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि ऑस्टियोपीनिया होता क्या है।
ऑस्टियोपीनिया और ऑस्टियोपोरोसिस एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जिस वजह से पेशेंट्स हमारे पास आते हैं। ऑस्टियोपीनिया ऑस्टियोपोरोसिस से जस्ट पहले की प्रॉब्लम है। इसमें क्या होता है, जब हम बोलते हैं कि मरीज़ की हड्डियों का घनत्व कम हो रहा है, तो घनत्व या भारीपन कम होने की बीमारी जिसमें कैल्शियम हड्डियों से लॉस होता है, प्रोटीन कम हो जाता है और हड्डियां हल्की हो जाती हैं, इस कंडीशन को ऑस्टियोपीनिया बोला जाता है। अक्सर महिलाओं में ऑस्टियोपीनिया और बाद में ऑस्टियोपोरोसिस की शिकायत देखने को मिलती है। ऑस्टियोपीनिया का मतलब हड्डियों में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाना, प्रोटीन का रिस जाना, जिससे हड्डियां हल्की हो जाती हैं। यही ऑस्टियोपीनिया बाद में ऑस्टियोपोरोसिस का रूप ले लेता है, जो इससे ज़्यादा गंभीर बीमारी है। इस ऑस्टियोपीनिया और ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से छोटी छोटी चोट के बाद भी हड्डियां टूटने की शिकायत होने लगती है। अक्सर हम सुनते हैं कि वृद्धावस्था में कोई बुजुर्ग बाथरूम में फिसले और उनके कूल्हे की हड्डी या कलाई की हड्डी का फ्रैक्चर हो गया। ये ऑस्टियोपीनिया या ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से होता है। डाइट में कैल्शियम की मात्रा कम होना, महिलाओं में हार्मोनल चेंज होना चालीस पैंतालीस साल के बाद, इन सब की वजह से जो हार्मोन्स बॉडी में हड्डियों पे कैल्शियम जमा करते हैं वो कम हो जाते हैं। इस वजह से जो कैल्शियम को घोलने वाले हार्मोन्स हैं वो ज़्यादा होते हैं और ऑस्टियोपीनिया और ऑस्टियोपोरोसिस का कारण बनते हैं।
शुरुआती लक्षण जगह जगह बदन में दर्द होना, हाथ पैरों में दिक्कत होना, थकान रहना, थोड़ा सा काम करने के बाद ही हाथ पैरों में परमानेंट दर्द हो जाना, ये सारे लक्षण ऑस्टियोपीनिया की प्रॉब्लम से होते हैं। इन सब की जो पहचान है, जो ऑस्टियोपीनिया या ऑस्टियोपोरोसिस की डायग्नोसिस है, वो हम लोग मरीज़ का एक सिंपल सा एक्सरे जैसा टेस्ट कराते हैं जिसको डेक्सा स्कैन बोला जाता है, उससे होता है। तो डेक्सा स्कैन कराने से एक एक्सरे की किरण आपकी हड्डी की घनत्व को नापती है और उस घनत्व को नापने के बाद वो ये बताती है कि किस रेंज में है। शुरुआती जो ट्रीटमेंट है वो हल्की एक्सरसाइज से शुरू होता है। थोड़ा सा धूप लेने से विटामिन डी भी काफ़ी सहायक होती है। कुछ लोगों को हम सप्लीमेंट देते हैं जिससे कि हड्डी में कैल्शियम वगैरह की मात्रा पूरी हो जाती है। जो ज़्यादा एज के बुजुर्ग हैं, जैसे पचपन पैंसठ के रेंज के लोग या उससे भी ऊपर के लोग, उनको कुछ प्रॉपर मेडिसिन्स होती हैं जो ऑस्टियोपोरोसिस या ऑस्टियोपीनिया को रिवर्स करती हैं। अच्छी बात यह है कि बीमारी पूरी तरह से रिवर्सिबल है। हम किसी भी ग्रेड की ऑस्टियोपीनिया और ऑस्टियोपोरोसिस को कम्प्लीटली रिवर्स करके हड्डी का घनत्व वापस पा सकते हैं। उसके लिए ज़रूरत है सिर्फ डॉक्टर की सलाह की, कुछ दवाइयों की, नियमित व्यायाम और खान पान में चेंज की। सबसे पहले बाल्यावस्था से ही अपने दूध अपने खाने में दूध की मात्रा या कैल्शियम की मात्रा उपयुक्त रखें। उसके लिए बच्चों को, टीनेजर्स को, बड़ों को ढाई सौ एम एल दूध सुबह शाम लेना अति आवश्यक है। जिन लोगों को पेट से संबंधित प्रॉब्लम्स हैं वो कैल्शियम की दवाइयाँ भी ले सकते हैं और खाने की अन्य चीज़ें जैसे केला, पालक, पनीर, दही, ये सब बहुत लाभदायक हैं। इसके अलावा हर व्यक्ति को प्रतिदिन तीस मिनट की कुछ ना कुछ एक्सरसाइज शेड्यूल बनाना चाहिए, जिससे कि हम हफ्ते में पाँच दिन अच्छे से अपने जोड़ों को कसरत करें। किसी भी तरह की मॉर्निंग वॉक, चाहे वो डांस करना हो, सीढ़ी पे चढ़ना हो, कुछ हल्के वजन के साथ एक्सरसाइजेज, या कोई भी ऐसी हॉबी जैसे कि बैडमिंटन खेलना, क्रिकेट खेलना, हॉकी खेलना, ये सब कसरत के रूप में आप कर सकते हैं।
इसके अलावा आजकल विटामिन डी की कमी बहुत होती है, क्योंकि हम सभी लोग इंडोर में धूप से दूर बैठे होते हैं। उनके लिए मेरा ये संदेश है कि आप टी शर्ट और निक्कर में कम से कम हफ्ते में तीन दिन आधे घंटे आप सूरज के एक्सपोजर लें। ये सनबाथ आपको नेसेसरी विटामिन डी बनाने में सहयोग करेगा। जो लोग उसके बाद भी डेफिशिएंट हैं वो लोग कुछ दवाइयाँ जो हर हफ्ते के हिसाब से दी जाती हैं उनका सेवन कर सकते हैं। जब भी आपको कोई भी थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम होती है, कभी चोट लगती है, घुटने में दर्द होता है, वजन ज़्यादा है, इन लोगों को डॉक्टरी परामर्श लेने की आवश्यकता है। वे लोग जिनका हाइट के हिसाब से वजन बहुत ज़्यादा है उनके लिए मैं कहूँगा कि अगर आप उसको सही अनुपात में कायम रख पाएंगे तो आपके हड्डी और जोड़ ज़्यादा दिन तक सलामत रहेंगे और आपको वृद्धावस्था में भी जोड़ों से संबंधित कोई तकलीफ़ नहीं होगी।
हम अक्सर यही मानकर चलते हैं कि समय के साथ हमारी हड्डियां कमजोर हो ही जाएंगी, जोड़ों में दर्द शुरू हो ही जाएगा, पर इसको इतना फॉर ग्रांटेड लेने की जरूरत नहीं है। आप हड्डियों और जोड़ों का दर्द, उनकी कमजोरी, ये सब टाल सकते हैं, यहाँ तक कि इसे पूरी तरह से ठीक भी कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि लक्षण नोटिस करने पर आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं और इलाज शुरू कर दें। अब बढ़ते हैं सेहत के अगले सेगमेंट की तरफ, तन की बात। जानिए गर्मियों में अपनी स्किन का ख्याल कैसे रखें। गर्मियों में स्किन आमतौर पर ऑयली हो ही जाती है, इसलिए लोग मॉइस्चराइजर लगाने से बचते हैं, खासतौर पर ऑयली स्किन वाले लोग। ये एक बहुत बड़ी गलती है। अगर हमारी स्किन में ऑयल ज़्यादा है तो ज़रूरी नहीं है कि पानी भी ज़्यादा हो, क्योंकि ऑयली स्किन और डिहाइड्रेटेड स्किन, इन दोनों में फ़र्क होता है। इसलिए स्किन को मॉइस्चराइज करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास चार पांच प्रोडक्ट्स हैं इस्तेमाल करने के लिए तो उन्हें सही ऑर्डर में इस्तेमाल करिए। गलत ऑर्डर में इस्तेमाल किया तो बाद में इस्तेमाल किए गए प्रोडक्ट्स आपकी स्किन में अब्जॉर्ब ही नहीं होंगे। सबसे पहले सबसे लाइट प्रोडक्ट लगाएं या फिर सीरम लगाएं और उसके बाद थोड़ा थिक और आखिरी में सबसे थिक प्रोडक्ट इस्तेमाल करिए। गर्म पानी से ज़्यादा देर तक ना नहाएं, इससे स्किन के पोर्स जो हैं वो खुल जाते हैं और सारा मॉइस्चर निकल जाता है। इस कारण स्किन बहुत सेंसिटिव हो जाती है। फिर आप कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल करें वो स्किन में अब्जॉर्ब नहीं होता है, उल्टा एलर्जी और दाने हो जाते हैं। अक्सर हम घरेलू नुस्खों पर बहुत ज़्यादा यकीन कर लेते हैं, किचन का सामान चेहरे पर खूब लगाते हैं, लेकिन ये हमेशा ठीक नहीं होता है। घरेलू नुस्खों में भी एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं। अगर आप गलत इंग्रेडिएंट लगाएंगे या बहुत लंबे समय के लिए लगाएंगे या फिर दो अलग इंग्रेडिएंट मिक्स करके लगाएंगे जिन्हें साथ में मिक्स नहीं करना चाहिए, तो उससे भी स्किन को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, काफ़ी साइड इफेक्ट्स का सामना करना पड़ता है। सन डैमेज से स्किन धीरे धीरे ख़राब होने लगती है, झुर्रियाँ, निशान ये सब पड़ने लगते हैं। इसलिए सनस्क्रीन ज़रूर लगाइए। स्किन टाइप के हिसाब से सनस्क्रीन इस्तेमाल करिए। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो फिर जेल बेस्ड इस्तेमाल करिए, ड्राई है तो फिर क्रीम बेस्ड। अब इस मौसम में पसीना, धूल, मिट्टी वगैरह से स्किन बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है, इसलिए हम उसे अच्छे से साफ करने की कोशिश करने लगते हैं। इस चक्कर में स्किन को ज़्यादा रगड़ा जाता है।
स्किन को आप फर्श की तरह रगड़ नहीं सकते, आप स्किन को डैमेज कर रहे हैं। अगर आप तौलिए से बहुत हार्ड या फिर बहुत देर तक रब करते हैं अपनी स्किन को तो फिर आपकी स्किन जो है डैमेज हो सकती है। या फिर आप कॉटन इस्तेमाल करते हैं ये सोचकर कि कॉटन तो बहुत सॉफ्ट होता है, ये स्किन के लिए बेटर है, तो चलो ज़्यादा देर तक रब कर लेते हैं, ज़्यादा कस के रब कर लेते हैं, ये भी गलत है। अगर आप मेकअप वाइप्स यूज़ करते हैं जो कि ऑयल बेस्ड हैं और उससे आप अपनी स्किन को बहुत देर तक रब करते हैं तो भी आप अपनी स्किन को डैमेज कर रहे हैं। अपनी स्किन को थोड़ा प्यार से हैंडल करें, हेल्दी रहेगी, समझे। अब बढ़ते हैं सेहत के आखिरी सेगमेंट की तरफ, खुराक यानी एक झकास सी हेल्थ टिप। जानिए अपनी डाइट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड शामिल करना क्यों जरूरी है। जब बात एक हेल्दी डाइट खाने की आती है तो हम अक्सर कैल्शियम और विटामिन्स पर जोर देते हैं, पर इनके अलावा एक और पोषक तत्व है जिसका आपकी डाइट में शामिल होना बेहद जरूरी है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड। इसके बारे में हमें और जानकारी दी डाइटिशियन और न्यूट्रिशनिस्ट Saumya Mishra ने। यह आपके शरीर के लिए सबसे जरूरी पोषक तत्वों में से एक है, इसलिए इसकी कमी होने पर हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है, साथ ही आपकी इम्यूनिटी भी कमजोर पड़ सकती है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड की कमी से आपके शरीर में कुछ लक्षण दिखते हैं, जैसे ये आपके हार्ट की हेल्थ के लिए ज़रूरी है। अगर ये आपकी डाइट में शामिल ना हो तो आपको दिल से जुड़ी बीमारियां हो सकती हैं। इम्यूनिटी कमज़ोर होने पर आपको हर समय थका हुआ महसूस होगा, शरीर में सूजन रहेगी। एक बात और, अगर आपके खाने में ओमेगा थ्री फैटी एसिड अच्छी मात्रा में है तो आपकी किडनियां ठीक तरह से काम करती रहेंगी, खासतौर पर बढ़ती उम्र में। यही नहीं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड की कमी से आपके बालों का रंग हल्का पड़ने लगता है, वो रूखे लगने लगते हैं और साथ ही झड़ने भी लगते हैं। अब ये तो रही बात ओमेगा थ्री फैटी एसिड के फायदे और नुकसान की। अब बात करते हैं आपको ऐसी कौन सी चीजें खानी चाहिए जिनसे आपकी ओमेगा थ्री फैटी एसिड की कमी पूरी हो जाएगी। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए आप मछली खा सकते हैं। अब ओमेगा थ्री फैटी एसिड हर मछली में नहीं पाया जाता है। किन में पाया जाता है? ठंडे पानी में मिलने वाली फैटी फिश जैसे कि इंडियन सामन, रोहू और काटला में। अगर आप वेज हैं तो अपनी डाइट में चिया सीड्स, अखरोट, हेम सीड्स यानी भांग के बीज, सोयाबीन और राजमा जरूर शामिल करें, आपको फायदा मिलेगा। आज सेहत पर इतना ही। अगर आप एक डॉक्टर हैं, हमसे कुछ शेयर करना चाहते हैं तो जो ईमेल आईडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजिए। ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। शुक्रिया।